हेलो फ्रेंड्स, सफल स्टेप्स में आप सब का एक बार फिर स्वागत है, आज के इस सेशन में हम लोग डिसकस करने वाले हैं, न्यू स्लेबस और फस्ट ग्रेड एकोनोमिक्स, आप सभी जानते हैं कि आज के दिन और फस्ट ग्रेड भरतियों के लिए नया स्लेबस जारी क जिसमें जीके का स्लेबस भी रिवाइज किया गया, और सभी जो सब्जेक्स हैं, उनके स्लेबस भी रिवाइज हुए हैं, हम लोग इस सेशन में चर्चा करेंगे कि फर्स्ट ग्रेड का स्लेबस, एकोनोमिक्स का क्या है, और उसके लिए किस प्रकार से हम लोगों को तयार किया जाता है, ग्राजूशन के नॉलेज को भी टेस्ट किया जाता है, और फी जीके लेवल को भी टेस्ट किया जाता है, लेकिन इनकी वेटिज अलग-अलग होती है, सबसे ज़्यादा importance 12th class की और graduation की रहती है और nominal importance minor C PG level की रहती है तो PG level से बहुत जादा सवाल नहीं पूछे जाते हैं अब हम लोग देखते हैं कि economics के syllabus में major क्या परिवर्दन आए economics एक ऐसा विशे है जिसको ठीक से तयार करना अच्छी मेहनत करना उसमें जरूरी होता है क्योंकि उसके बिना उसमें number नहीं आते ये साधारन विशे नहीं है ऐसा विशे नहीं है जिसमें सिर्फ ratification से या कुछ कागजों को देखके आप number ले आएं तो आईए चेक करते हैं सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि जो हमारा senior secondary वाला portion है मतलब बारवी class तक वाला portion है उसमें क्या-क्या चीज़े हमारे syllabus में हैं और पहले क्या थी in general अगर normal हम इसको compare करें तो normally पूरा syllabus जो पहले था लग बग वही है छोटा मोटा minor change या minor cut किया गया है ज्यादा परिवर्तन नहीं है लेकिन syllabus को reorganize किया गया है reorganize का मतलब है फिर से एक बार design किया गया है नाम को थोड़ा गुमा फिरा के लिग दिया गया है headings वदल दी गई है तो totality में आप मानिए कि 99.99% पुराना syllabus और नया syllabus सेम है कोई major changes नहीं है लेकिन कुछ-कुछ minor परिवर्तन है आईए हम उसको check करते है जैसे अब secondary तक के syllabus को हम लोग देखेंगे पहला chapter हमारा है meaning and definition of economics central problem of economy and problem of choice economic system characteristics and functions इसका मतलब है पहला chapter ये कहता है कि हमें अर्थ शास्तर का परिभाशा और अर्थ शास्तर का अर्थ पढ़ना है हमें ये पढ़ना है कि अर्थ व्यवस्ता की केंद्रिय समस्याइं क्या-क्या होती है हमें ये पढ़ना है कि selection की या chain की समस्या क्या होती है और हम लोगों को ये पढ़ना है कि आर्थिक परणाली की विशेषताइं क्या-क्या होती है और उसके कारे क्या होते हैं, ये chapter हमें पढ़ना है, ये chapter पहले भी था, ये देखिए, मैं parallel आपको दिखाता हूँ, 2018 का syllabus, 2018 के syllabus में बस थोड़ा सा different तरीके से लिखा हुआ था, जैसे meaning and definition of economics, अर्थ विवस्तागर्थ और परिभाशा, इस topic को पहले भी रखा गया था, लेकिन line में लिख दिया गया है, इसका मतलब यहाँ पे कोई परिवर्तन देखने को नहीं मिल रहा, अगला हमारा chapter जो है, वो है demand and supply, various concepts of elasticity of demand, मांग और आपूर्ती, और हमें पढ़ना है, मांग की लोच, हम लोग चेक करते हैं कि क्या ये हमारे syllabus में पहले था क्या, तो देखिए, जो अगर syllabus में नहीं भी लिखे हुए, तो बाकी चीजों को समझने के लिए हमें पढ़ने पढ़ते हैं, जैसे, पहले हमारे syllabus में एक topic लिखा गया था, जिस topic का नाम था, consumer equilibrium, cardinal और ordinal approach, वो भोगता संतुलन के बारे में हमें पहले पढ़ना पढ़ता था, जिसके अंदर हम करम वाचक और गणना वाचक अपरोच को पढ़ा करते थे, वो पहले syllabus में लिखा गया था, लेकिन अगर वर्तमान syllabus देखा जाए, तो वर्तमान syllabus में ये नाम कहीं भी नजर नहीं आता है, लेकिन फिर भी, economics एक ऐसा subject है, जिसमें सभी चीजों को ध्यान से पढ़ने के वाचक अपरोच के बारे में पढ़ते थे, उसके बाद अगला हमारा chapter है, जिसका नाम है production function, उत्पादन फलन, उत्पादन फलन में हम लोग ये पढ़ते थे, कि किसी भी industry को, किसी उद्योग को कितना उत्पादन करना पढ़ता है, उद्योग का मतलब क्या होता है, फर्म क आपको दिखाया, पहले देखिए, production function, law, variable, proportion, return to scale, ये सब का सब पहले भी था, तो इसमें भी कोई परिवर्तन देखने को नहीं मिल रहा, यहां तक का syllabus absolute same है, सिर्फ एक भोगता संतुलन जो है, वो थोड़ा सा नए syllabus में missing नजर आ रहा है, इसके बाद में, आगे हम लोग अगर, तो अगली चीज हमारे लिए है, जिसका नाम है revenue and their relationship, आगम और उससे संबंदित बातें, बाजार की अलग लग फॉर्म और इसके साथ साथ perfect competition में और monopoly में मुल्य निर्धारण कैसे होता है, कीमतों का निर्धारण, ये सारी की सारी चीजें पहले 20 labels में थी, अगर हम हम लोग पहले देखें, तो देखें, form of market, determination of price, output under perfect competition and monopoly, ये पहले भी था, आज भी है, पहले जो revenue वाला chapter था, वो production function के साथ में देखें, यहाँ जोड़ा हुआ था, अब उसको थोड़ा सा अलग से लिख दिया, लेकिन कोई परिवर्तन उसमें नहीं है, as such, तो ये सारे के सारे topic, flavors में पहले भी थे, उसके बाद, आगे चलते हैं हम लोग, अगला हमें पढ़ना है, macro economic variable, जिसका मतलब है, stock and flow variable, national income, measurement and relationship of GNP and welfare, इस topic को redesign करके, इसका नाम पता थोड़ा बदला गया है, लेकिन ये absolutely ऐसे, ऐसे flavors में पहले भी था, राष्ट्रिया पहले भी पढ़ना और जब national income शब्द लिखा हुआ है, तो आप ये decide नहीं कर सकते कि कितना पढ़ेंगे और कितना छोड़ेंगे, पूरा ही पढ़ना पढ़ता है, तो इस ले बस पहले से था, इसके साथ-साथ एक और chapter है हमारा, जिसका नाम है money, mudra, जिसके अंदर हमें पढ़ना होता है कि mudra क्या होती है, banking क्या होता है, mudra क्या वशक्ता लोगों को क्यो होती है, उसके अंदर mudra के अलग-लग प्रारूप कोन से होते हैं, उच्च शक्ती प्राप्त mudra, high powered money कोन सी होती है, इसके अलावा संकिर्ण mudra कोन सी होती है, इस सारी चीज़े हमें पहले पढ़नी पढ़ती थी हमें पढ़ना पढ़ता था कि वनिजिक बैंक और केंद्रिय बैंक, रिजर्व बैंक और कॉमर्शल बैंक, इनका रिलेशन, इनके फंक्शन क्या है, वो स्लेबस, absolutely, आज भी वैसे के वैसे ही है, तो ये चप्टर अभी भी है, बस फरक सिर्फ इतना आ जाता है, कि पहले इनक नया चप्टर हमारे स्लेबस में है, वो है, meaning and determinants of economic development, problem of Indian economy, poverty, unemployment, inequality, भारत की अर्थविवस्ता में विकास, भारत की अर्थविवस्ता में समस्याएं, गरीबी, बेरोजगारी और ऐसमानता, ध्यान से अगर देखें, तो ये चप्टर पहले भी हमारे स्लेबस में रहे हैं, ये देखें, ये रहा, भारत की अर्थविवस्ता में समस्याएं, गरीबी, बेरोजगारी और ऐसमानता, ये पहले भी था, एक अभी वहाँ पे नाम आ रहा था, development, तो development का चप्टर यहाँ नहीं लेकिन उपर पहले से था, meaning and determinants of economic development, तो development पहले से था, इसका मतलब ये दोन बुगतान संतुलन, बुगतान संतुलन का मतलब है, दूसरे देशों के साथ हमारा जो लेंदेन होता है, उस लेंदेन में, हमें dollars में, विदेशी मुद्रा में बुगतान करना पड़ता है, तो हम देखते हैं कि हमारे पास कितना है, कितना कम है, वो सब चीजें balance of payment के नाम स पहले वाले स्लेबस में देखते हैं, पहले वाले स्लेबस में अगर आप देखेंगे, तो पहले वाले स्लेबस के अंदर, यहां पे ध्यान से देखिए, measure of central tendency, mean, mode, median, माद्ने मादी का वहुलक पहले भी ऐसे कैसे ही था, इसके साथ साथ balance of payment, भुगतान संतुलन, यह भी प अशास्त्र विशा के विद्यारती हैं, वो भुगता संतुलन आपको पढ़ना ही पढ़ना है, इसके अलावा एक चप्टर यहां से गायब कर दिया गया है, जिसका नाम है, Economic Planning in India, Objectives and Achievement of 12th 5-year Plan, जब मैंने आज के 6 महिने पहले, 5 महिने पहले स्लेबस discussion किया था, मैंने उ एक चप्टर आप मान सकते हैं, कि आपके स्लेबस से हटा है, इसको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, तो कुछ बच्चे जो कयास लगा रहे हैं कि 60% स्लेबस में चेंज हो गया, 70% हो गया, नहीं, नाम उपर नीचे लिखे गये हैं, कोई भी topic नहीं हटाया गया है, यह पहल ग्राजूशन लेवल के topic पे आए, तो ग्राजूशन लेवल का topic पहला है, theory of consumer and behavior, भोगता के व्यवहार की theory, और इसलिए मैं कह रहा था कि वो topic बार्वी में हटा तो है, लेकिन पढ़ना पढ़ेगा, ग्राजूशन में जब भोगता के व्यवहार पढ़ेंगे, तो भोगत संतुलन के बिना व्यवहार पढ़ा नहीं जा सकता, तो वो topic पढ़ना है, इसका मतलब उसमें कोई परिवर्तन नहीं है, इसके अंदर हमें Marshall का उप्योगिता सिधान पढ़ना है, हमें Hicks का ततरस्ता वक्र पढ़ना है, Hicks और Slutsky का price effect या मुल्य प्रभाव पढ़ना है, औ और भोगता और producer का surplus या उनका जो अधिक्या वो पढ़ना है, ये topic absolutely पहले भी हुआ करते थे, इसका मतलब यहां पे कोई परिवर्तन देखने को नहीं मिलेगा, तो देखे, ये topic हमारे syllabus में पहले भी थे, theory of consumer behavior, Marshall का utility सिधान्त, Hicks का indifference curve, consumer और producer का surplus, Hicks और Slutsky का price effect, और इस लेकिन बाकी सब absolutely same, ऐसे का ऐसे है, तो इसका मतलब है, यहां पे कोई परिवर्तन आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा, अब हम लोग देखते हैं कि और क्या यहां परिवर्तन किये गए हैं, हम graduation level का syllabus देख रहे थे, graduation level के syllabus में अभी तक कोई और change हमें नजर नहीं आया, उसके बाद लिखा हूँ है, price and output determination under imperfect competition, imperfect competition का मतलब हो गया, अपून परतियोगिता के अंदर मुले और उत्पादन का निर्धारन, यह हमें पहले भी पढ़ना पढ़ता था, हमें पढ़ना पढ़ता था, monopolistic condition में, एकादिकारात्मक परतियोगिता में price कैसे निर्धारित होत trade cycle और control of trade cycle, यह topic पहले थे इस labels में, यह नया syllabus हम लोग पढ़ रहे हैं, एक बार इधर जाके हम लोग देखते हैं, कि क्या यह चीज़ें पहले थी क्या, तो देखे, यह चीज़ें आपको पहले भी नज़र आएंगी, यहाँ पे देखे ज़रा, consumption hypothesis पहले भी था, multiplier पहले भी था, dynamic multiplier पहले भी था, accelerator पहले भी था, trade cycle और यह सब पहले भी है, तो यह सब चीज़ें पहले से थी, और यह macroeconomic variables token flow, यह पहले graduation में लिखा गया था, अब इसको उठाके बारवी के साथ जोड़ दिया गया है, लेकिन absolutely slabers में same का same है, तो अच्छ से दूर रहें, slabers में कोई परिवर्तन कहीं भी नहीं है, उसके बाद आगे चलते हैं, उसके बाद अगर हम लोग आगे देखें, तो आगे देखिए, अगला जो slabers में परिवर्तन है, वो है quantity theory of money, मुद्रा का मात्रा सिध्धांद, जिसके अंदर हमें मुद्रा की मात्रा क राजकोशे नितियों के उदेश है क्या होते हैं, उनके टूल्स क्या क्या होते हैं, monetary policy का और fiscal policy का objective, यह सारी चीज़ें slabers में पहले से विद्यमान हैं, आप देखिए ज़रा ध्यान से, देखिए, money का chapter पहले से था, जिसमें liquidity trap, money, यह सब पढ़ना था, quantity theory पहले से थी, inflation प उसके बाद free trade and protection, मतलब व्यापार, मुक्त व्यापार के बारे में पढ़ना है, मुक्त व्यापार का मतलब है, हमें international trade पढ़ना होता है, जिसके अंदर WTO यह सारी चीज़ें पढ़नी हैं, तो theory of trade and protection, theory of comparative cost, opportunity cost, foreign direct investment, मतलब विदेशी, निवेश, WTO, विश्यो बैंक, IMF, य इस सारी चीज़ें हमें पहले से पढ़नी होती थी, graduation वाले syllabus में थी, अब अगर हम लोग यहां पे देखें कि क्या अभी भी यह syllabus में है, तो देखें यह सब चीज़ें अभी भी syllabus में है, free trade and protection यह पुराना था, अब उदर नजर आ रहा है, theory of trade यह उदर भी है, यहां भी है foreign direct investment या विदेशी वियापार है, WTO भी है, wishu bank भी है, IMF भी है, इसका मतलब यहां पे कोई change नहीं आया, एक topic यहां पे लिखावा है demographic dividend in India, वो शायद उदर नजर ना आये, लेकिन बाकी सब है, इसके साथ-साथ पुराने syllabus में अगर हम लोग देख रहे हैं, तो पुराने syllabus क के अंदर हमें लिखा हुआ था, measure of development, HDI और PQLI, विकास के कुछ measurement या विकास के मानक हैं, जिसमें से माना विकास, सूच, कहां को यह सब है, यह पहले भी था और आज भी है, देखें, यहां पे हम लोग देख रहे हैं, अब हम लोग देखते हैं, नएस syllabus में कहीं पे है क्या देखें, नएस syllabus के अंदर, यह आपको यहां पे नजर आ जाएगा, यह रहा, measurement and indicator of development, PQLI, HDI, HPI, GDI और various measurement of poverty in India, यह पहले भी था और आज भी है, इधर भी पहले से लिखा हुआ है, सारे topic हैं, इसके साथ सांखिकी का एक topic syllabus में पहले हुआ करता था, जिसका नाम था dispersion, index number, correlation और rank correlation, हिंदी में जिसको हम लोग बोलते हैं, index number को हम सूचकांक बोल देते हैं, dispersion को अपकिरन बोल देते हैं, correlation को सह संबंद बोल देते हैं, यह topic पहले थे syllabus में, यह topic अभी नए में मैंने दिखाए, पहले से हैं यह, अगर आप पहले से देखें हम लोग, तो देखें, पहले वाले syllabus में भी आपको यह नजर आ जाएंगे, यह रहा, यह रहा, तो graph, dispersion, correlation और index number, यह chapter पहले भी थे, थोड़ा सा इसमें फरक है कहीं पर, तो वो आप ढूंड सकते हैं कि कोई minor, major change है, minor change है, पहले graph लिखा हुआ अब graph नहीं लिखा हुआ, लेकिन फिर भी वो पढ पढ़ता है, इसके साथ साथ, पहले हमें गरीबी के बारे में पढ़ना था, गरीबी अभी भी पढ़ना है, फिर हमें पढ़ना है, राजस्तान के अर्थ विवस्ता, राजस्तान के अर्थ विवस्ता में पहले variety के topic लिखे हुए थे, topic का नाम ना पढ़ें, जब राजस्त में वन कितने है, पानी कितना है, जल सरोत कितने है, पशुधन कैसा है, SC, ST, बैकवार्ड क्लास, माइनोरिटी, इन सब के लिए, सरकार ने योजनाए कौन सी चला रखी है, किसानों के लिए कौन सी योजनाए है, टूरिज्म डवलोप्मेंट की योजनाए कौन सी है, तो ये सबी चीज़े पहले से थी, आज भी है, इसलिए इसके अंदर कुछ भी चेंज नहीं है, तो अब यहां तक अगर हम कॉंक्लूड करें, तो अभी तक एक टॉपिक हमें पंचवर्शी योजनाओं का गायव मिला है, पंचवर्शी योजनाओं के अलावा कुछ भी चेंज नहीं है, ना कुछ जुड़ा है, ना कुछ हटा है, उसके बाद, मौधरिक निती और राजकोशिय निती का आपस में जो उनका संबंध है वो सब हमें पढ़ना है मॉंडल, फ्लेमिंग का और स्वान का मॉडल पढ़ना है एक बार इदर चल के देखते हैं जरा ये हमारा पुराना स्लेबस आ गया पुराने स्लेबस में हमें जाना है पीजी वाले लेवल में देखिए वेलफेर एकोनुमिक्स है पेरिटो अप्टिमिलिटी है न्यू वेलफेर एकोनुमिक्स है आई एसलम मॉडल है सब कुछ सेम है concept of green accounting एक टर्म है वो हम स्लेबस में चेक कर लेंगे शायद ना हो इसके अलावा मॉंडल फ्लेमिंग मॉडल भी है केंसियन थियोरी भी है सब कुछ है अब इधर चलते है और फिर से नया स्लेबस एक बार चेक करते है इस नया स्लेबस में हमें Lewis मॉडल, Herod, Domer, Slow and Calder मॉडल पढ़ना ये सब के सब वहां पे थे तो पुराने स्लेबस में थे Regression, Probability, Sampling ये हमें पढ़ना है जिसमें से सिर्फ Concept पढ़ना है Concept का मतलब है Question कहा रहा है भाई आपसे Calculation नहीं करवाएंगे है ना आपको Statistics के सांखेकी के topic है Calculation नहीं कराएंगे आपको सिर्फ Concept पता होना चाहिए कि Regression क्या है Sampling या जो Sampling का मतलब होता है Sample Choose करने का कहला परतिदर्श जिसको बोलते हैं वो कैसे काम करेगा Data Collection कैसे होगी ये सारी चीजें पहले भी Slabers में थी हम लोग परतीब गमन वगरा सब चीजें पहले से पढ़ा करते थे Slabers में उपर नीचे भले लिखी हुई हो लेकिन ये सब Slabers में पहले से था तो ये तो सब हमारे Slabers में पहले से है अब एक बार फिर से Review करते हैं कि और कौन सी चीजे बच गई इसके अलावा हमें Economic Reforms Economic Reforms का मतलब होता आर्थिक सुधार पढ़ना था जिसके अंदर हम लोग LBG सुधार पढ़ते हैं वैश्वी करण, नीजी करण और वैश्वी करण, नीजी करण या फिर उधारी करण पढ़ते थे वो पहले भी था आज भी पढ़ना है इसके अलावा अब हमें पढ़ना है बजट में आने वाले घाटे जब राजकोशी नीती पढ़ते हैं तो बजट में आने वाले घाटे अपने आप ही पढ़ने पढ़ते हैं ये कोई विशेश अलग से टॉपिक नहीं है GST इन इंडिया, भारत में GST ये वैसे भी current affair या जब राजकोशी नीती पढ़ेंगे तो GST उसके बिना कैसे बच जाएगा वो तो पढ़ना ही है भारत में current foreign trade policy वरतमान विदेश वयपानीती क्या है वो पढ़ना है स्लेबस का हिस्सा है international trade के hex car और या all-in का model factor price equalization और sustainable development तो practically saying कोई भी topic आपके स्लेबस से नहीं हटाया गया है सिर्फ एक चीज़ को छोड़के उसका नाम मैंने आपको बताया कि एक topic जो आपका बंचुर्शी योजनाओं के बारे में होता था उस topic को delete किया गया बाकि absolutely सब कुछ सेम है नाम थोड़े थोड़े बदल दे गए जैसे current trade policy पहले भी था ये all-in model पहले भी था environment or development trade-off या sustainable development ये भी पहले से था तो इसका मतलब है स्लेबस में किसी किसम का कोई बदलाव नहीं है जबरदस्ती की ब्रांतियां ना फैलाएं ना आप किसी के influence में आके घबराएं कि हमारा स्लेबस बदल गया हमने तो तैयारी कुछ और कर ली एक परसंट रत्ती भर स्लेबस में change नहीं है और अगर आप किसी भी जहां से भी अपने तैयारी कियोगी कि अगर आप हम लोगों से जुड़े वें तो हम लोगों ने जान बुझ के पहले से पंचवर्शी योजनाओं का topic कराया ही नहीं था pending रखा था और हमने हमेशा यहीं बोलाए कि पंचवर्शी योजनाओं का topic स्लेबस से हटेगा तो वो topic हटा है इसलिए आप अपनी तैयारी जारी रखें मेहनत करते रहें अगर अच्छी मेहनत करेंगे तो अभी भी आपके पूरे पूरे चांस है मेजर फोकस मेजर जो ध्यान है वो बारवी के स्लेबस पर अपना फिक्स करें बारवी का स्लेबस ठीक से पूरा करें maximum question वहीं से आते हैं कुछ question graduation के तैयार करें PG वाले के लिए बहुत ज़्यादा तंग होने के ज़रूरत नहीं है तैयार तो सभी करना है लेकिन वहाँ पर वेटेज कम है बहुत ज़्यादा question नहीं आते हैं तो यह स्लेबस था इस संबंद में अगर हमारे पास और कोई जानकारी होगी तो उस पर भी हम लोग शिगर आप से चर्चा करेंगे आज के सेशन के लिए आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद Thanks a lot